और अब बड़ी खबर आ रही है पाकिस्तान के पूर्व राश्पती परवेज मुशर्फ नहीं रहे उनका निधन हो गया है दुबई के अस्पताल में वो भरती थे लंबे समय से वो बिमार बताया जा रहे थे उसके बाद अब उनका निधन हो गया है ये बड़ी खबर इस बिमारी बतायी जा रही है अमाई लॉय डिसिस नाम की बिमारी बताया रही है उसी से जूज रहे थे जिसके बाद में उनके जो अंग थे सभी अंगों ने काम करना बंद कर दिया थे जिसके बाद में ये माना गया कि अब उनकी रिकवरी जो है उसकी गुंजाइश जो है खत्मोंची के और इसी को लेकर बताया जा रहा है कि परिवार ने जानकारी दी है कि उनका निधन हो गया है उनकी मौत हो गई है बड़ी बात ये भी आम पर समय लेकर कि बिमारी किस तरीके की है तो इसे लेकर जो बिटेन का नैशनल हेल्थ सर्विस है उसने इस पर बताया है कि बिमारी जो है दुरलब बिमारियों में गिनी जाती है और मोटे तोर पर इसे बिमारियों का एक ग्रुप कहा जा सकता है जो कि इंसान के शरीर में जब ये बिमारी लगती है तो कहा ये जाता है कि अमयलोईड नाम की जो आसामाने प्रोटीन है वो शरीर में बनने लगता है जिसकी वज़े से दिल, किड्नी, लीवर और नर्वर सिस्टम जो है उसके साथ ही दिमाग जो है उन अंगों में ये प्रोटीन जमा होने लगता है जिसकी वज़े से जो अंगों के टिशूज हैं वो ठीक से काम नहीं कर पाते हैं और बता जा रहा है कि इसी बिमारी से जिसका नाम जो है अमाई लॉरी डैसिस से वो पीड़ित थे तो ये बड़ी जानकारी यहां पर मिल पा रही है पाकिस्तान के पूर्व राश्पती परवेज मुशर्रफ नहीं रहे है उनका निधन हो गया है लंबे समय से वो ये बिमारीों से जूज रहे थे जिसके बाद अब उनका निधन हो गया है